हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग। तो स्टार्ट करते हैं एक नया वीडियो, लेक्चर नंबर पंद्रह आप देख रहे हैं। इससे पहले यदि आपने लेक्चर चौदह तक नहीं देखा होगा तो जल्दी से आप प्लेलिस्ट पर जाकर हमारे सारे वीडियो को वॉच कर सकते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं एक नई गाय के बारे में जिसका नाम है बच्चों क्या, खिल्लारी गाय। कौन सी गाय बच्चों? खिल्लारी गाय। तो ये आपको सबको पता है, जो गाय होती है, गाय का जो वैज्ञानिक नाम होता है, साइंटिफिक नेम होता है, वो होता है बॉस इंडिकस। तो खिल्लारी गाय की खास बात क्या है बच्चों की, ये कर्नाटक में, मध्य प्रदेश में और महाराष्ट्र में, तीन जिलों में आपको देखने को मिल जाएंगी। इनका जो रंग होता है वो होता है सफेद। इन्हें आप, मैं आपको पहले ही बता दूं, इनको पाला जाता है भारवाहक के रूप में, ड्राफ्ट के रूप में पाला जाता है। याद रखेंगे इन गाय को कहाँ कहाँ पाला जाता है, कर्नाटक में, बीजापुर एरिया में, महाराष्ट्र में कहाँ महाराष्ट्र में कहाँ पर सोलापुर में, और मध्य प्रदेश में कहाँ पर बच्चों, सतपुड़ा के एरिया में आपको देखने को मिल जाएंगी। गाय के तीन अदर नेम आपको पेपर में पूछे जाएं तो एक नाम तो आपको पता है खिल्लारी, दूसरा नाम क्या है बच्चों मंदेसी या मदेसी, और तीसरा नाम है बच्चों थिल्लार। ठीक है, ये तीन नामों से इस गाय को जाना जाता है। ठीक है, ग्रामीण एरिया में देखा जाए तो दूध उत्पादन इसका काफी कम है। ठीक है, लगभग चार सौ से साढ़े चार सौ लीटर के आसपास में दूध देती है। कॉमर्शियल फर्म में देखा जाए तो पाँच सौ से छह सौ लीटर के आसपास में दूध देखने को मिल जाएगा आपको। प्रजनन की प्रथम जो उम्र होती है तो सभी गायों के लिए लगभग चार से पाँच साल एक एवरेज एज होती है, जिसमें क्या हो जाती है वो गर्भ धारण करती है और बछड़े को जन्म देती है। प्रजनन की अवधि में जो अंतराल होता है, इंटरवल रिप्रोडक्शन जो टाइम होता है, लगभग सारी गाय पंद्रह से बारह से पंद्रह महीने का समय लेती है। गाय के एक बार ब्याने पर, ठीक है, जो लैक्टेशन पीरियड होता है वो कितने दिन तक दूध देती है बच्चों, तीन सौ से साढ़े तीन सौ दिन दिन तक क्या करती हैं, दूध देती हैं। तो ये कॉमन सी चीज़ है खिल्लारी गाय के बारे में, याद रखिएगा किस एरिया में पाली जाती है, यहाँ से क्वेश्चन आएगा और इसके अदर नेम से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा, भले ही आपसे यहाँ से क्वेश्चन देखने को ना मिले। लेकिन अब आगे बात करते हैं कि जो खिल्लारी गाय है ये किसका क्रॉस करके बनाया गया बनाई गई है। तो बच्चों ये गाय जो है वो आ, हमारा हल्लीकर, इससे पहले वाला टॉपिक, और इससे पहले हमने चैप्टर नंबर आपको टॉपिक नंबर नाइन पढ़ाया था, उसमें भी आपको देखने को मिलेगी अमृत महल गाय। उसकी भी खास बात आपको बताए थे, आप वो वीडियो जरूर जाकर देखिए और हमारे आप लोग सजेस्टेड वीडियो में जाकर ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। तो ये किसका क्रॉस है बच्चों, ये आपकी हो गई कौन सी गाय, हल्लीकर गाय, और ये हो गई आपकी अमृत महल गाय। तो इन दोनों का क्रॉस करके क्या किया गया है, आ, इस गाय को आ, ब्रीड तैयार की गई, नई वैरायटी तैयार की गई गाय की। तो इसका रंग कैसा होता है बच्चों, स्लेटी या सफ़ेद रंग दिखता है, आप लोग देख सकते हैं बैल को। जन्म लेने वाला जो बछड़ा होता है वो स्टार्टिंग में क्या होता है, लाल रंग का होता है, बाद में धीरे धीरे उसका रंग क्या हो जाता है, बदल जाता है। तो ये कॉमन सी चीज़ है, आप लोग याद रखिएगा। रंग से क्वेश्चन बन सकता है या पेपर में आपको ऐसा पिक्चराइज दे दिया जाए कि भाई ये कैसी है, तो इसमें जो रंग जाता है बच्चों वो इसके इसके जैसी क्या हो जाती है, इसकी सींग देख सकते हैं आप लोग, सींग आपको ये थोड़ी सी ऊपर की ओर है और ये पीछे की ओर है, तो उसका मिक्स बीच की ओर आप सींग देख सकते हैं, पीछे सींग गई है बैल की, गाय की भी इसी टाइप की सींग होती है। ठीक है, इसके इंपॉर्टेंट बैल होते हैं इसलिए हमने बैल को लिया गया है।
ठीक है। और ये किसका क्रॉस है, पेपर में पूछा जाएगा खिल्लारी किसका क्रॉस है, तो आप याद रखिएगा हल्लीकर का और किसका क्रॉस है, अमृतमहल गाय का क्रॉस है। आइए बात करते हैं कि हमने जो लेक्चर थर्ड बनाया हुआ था काफ़ी ट्रिकी था, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अभी हम बच्चों साहिवाल के बारे में जानकारी ले चुके हैं, लाल सिंधी, गिर, देवनी, अमृत महल, नागौर, पंबार, ठीक है, और बाछोर, कंगायाम और हल्लीकर, इन गायों के बारे में हम लोग बात कर चुके हैं ऑलरेडी आपसे। और अभी हम जो टॉपिक करंट में चल रहा है वो है बच्चों हमारा खिल्लारी। और ये हमने मिल्च वाली दुधारू गाय देख चुके हैं, अब हम लोग ड्राफ्ट वाली देख रहे हैं, भारवाहक देख रहे हैं, उसके बाद में हम दुईकाजी देखेंगे और फिर विदेशी नस्लों के बारे में भी देखेंगे। जो देसी नस्लें होती बच्चों आपको सबको पता है, जो हमारी भारतीय नस्लें हैं इनके सब में क्या पाया जाता है, कुबड़ पाया जाता है। इनमें सब में क्या होता है बच्चों, कुबड़ होता है। तो आप लोग पिक्चर के थ्रू भी देख सकते हैं कि इनमें सब में क्या पाया जाता है बच्चों। देखिए सब में क्या पाया जाता है, कुबड़ आपको देखने को मिल जाएंगी। सब में क्या देखने को मिल जाएंगी, कुबड़ आपको देखने को मिल जाएंगी। इसके साथ ही बच्चों हम बात करेंगे कि ये गाय क्या होती है, दूध देने में क्या होती है, कम सक्षम है, मतलब इनकी कैपेसिटी जो होती है वो क्या होती है बच्चों, बहुत कम होती है। साथ ही साथ बात करेंगे कितना दूध देती है, तो एक से दो लीटर ही दूध ये क्या करती है प्रतिदिन देती है। तो दूध ये हालांकि बहुत कम देती है, ठीक है, इसलिए इसको दूध के पर्पज से नहीं, इनके बैलों के पर्पज से पाला जाता है और इनके बैलों को पालना गर्व महसूस किया जाता है बच्चों। तो ये था हमारा आज का वीडियो, I hope आपको काफ़ी पसंद आया होगा बच्चों। बच्चों इसी तरीके से आप हमारे साथ प्यार बना के रखें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you for watching this video, have a nice day.